हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Career Tech Funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम लेकर आ गए हैं CITS entrance exam 2024 के रिगार्डिंग Cosmetology Trade के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज को, जिसके अंतर्गत ये आज की हमारी दूसरी क्लास रहेगी। इससे पहले ऑलरेडी एक क्लास करा दी गई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पर आपको देखने को मिल जाएगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिए। और जो भी बहनें या जिनके फ्रेंड्स जो है CITS कर रहे हैं, ITI कर रहे हैं या फिर इंस्ट्रक्टर की तैयारी कर रहे हैं Cosmetology Trade से, उनके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल होने वाली है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हर क्लास की नोटिफिकेशन और CITS से जुड़ी हर एक अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास का हमारा पहला क्वेश्चन है, the determinants of personality are, यानी व्यक्तित्व के निर्धारक तत्व क्या हैं, कौन से ऐसे तत्व हैं जिससे व्यक्तित्व का निर्धारण होता है। ऑप्शन है आपके सोशल, सामाजिक, कल्चरल, सांस्कृतिक, बायोलॉजिकल, जैविक या फिर ये सभी। ये तीनों ही फैक्टर क्या होते हैं, हमारे व्यक्तित्व के निर्धारक होते हैं। हमारे व्यक्तित्व को निर्धारित करने के लिए ये तीनों ही जो है इम्पोर्टेंट होते हैं, यानी सामाजिक भी, सांस्कृतिक भी और जैविक भी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the description of personality based on external experience is called, यानी बाहरी दिखावे के आधार पर व्यक्तित्व का वर्णन क्या कहलाता है। तो बाहरी दिखावे के अकॉर्डिंग व्यक्तित्व का जो व्यक्तित्व है उसका वर्णन क्या कहलाता है। ऑप्शन है आपके डीप, डीप व्यू या फिर सरफेस व्यू या फिर नॉर्मेटिव व्यू यानी मानक दृष्टिकोण या फिर ऑब्जर्वेशनल व्यू यानी अवलोकन संबंधित दृश्य। तो क्या है जो आपके व्यक्तित्व, जो बाहरी दिखावा है उस व्यक्तित्व को क्या कहते हैं, सरफेस व्यू कहते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which type of learning mainly influences the personality of the child, यानी किस प्रकार की शिक्षा मुख्य रूप से बच्चे के व्यक्तित्व को प्रभावित करती है। ऑप्शन है आपके ट्रायल एंड एरर लर्निंग यानी परीक्षण और त्रुटि सीखना <clears throat> लर्निंग, या फिर इमिटेशंस लर्निंग यानी अनुकरण सीखना, या फिर इंसाइ इंसाइटफुल लर्निंग यानी व्यवहारिक शिक्षा, या फिर इंस्ट्रक्शनल लर्निंग यानी अनुदेशात्मक शिक्षा। तो किस प्रकार की शिक्षा है जो मुख्य रूप से बच्चों के व्यक्तित्व को प्रभावित करती है, इमिटेशन लर्निंग, ठीक है, अनुकरण जो लर्निंग होती है वो बच्चों को ज़्यादा प्रभावित करती है। अब इमिटेशन लर्निंग क्या होती है, इमिटेशन लर्निंग वो होती है जो हमारे समाज में आसपास देखने को मिलता है, जैसे किसी, कोई किसी के साथ किस तरह का व्यवहार करता है, अगर कोई बच्चा वहाँ पे खड़ा है तो वो उसके दिमाग पर तुरंत ही इम्पैक्ट करेगा। अगर बच्चा किसी को अच्छा व्यवहार करते हुए देख रहा है तो वो अच्छा फील करेगा। अगर किसी के सामने, किसी के साथ वो बुरा व्यवहार करता हुआ देख रहा है किसी को, तो वो भी उसके दिमाग पर बहुत जल्दी इम्पैक्ट करेगा। तो इमिटेशन लर्निंग क्या होता है, वो बच्चों के दिमाग को बहुत जल्दी असर करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, व्हाट डज स्टरलाइजेशन मीन, यानी स्टरलाइजेशन जो कि कीटाणु रहित होता है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या है। ऑप्शन है आपके सूक्ष्म जीवों को नष्ट करना, नेक्स्ट ऑप्शन है डिस्ट्रॉयड माइक्रो ऑर्गेनिज्म, या फिर नेक्स्ट ऑप्शन है रिड्यूस माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी सूक्ष्म जीवों को कम करता है, allow micro organism to remain as much यानी सूक्ष्म जीवों को उतना ही रहने देता है, या लेट माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी ग्रो यानी सूक्ष्म जीवों को बढ़ने देता है। तो स्टेरिलाइजेशन का मतलब क्या होता है, मेन मतलब होता है सूक्ष्म जीवों को नष्ट करना यानी destroys micro organism. Option number A यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which rays are used in radiation in beauty therapy, यानी सौंदर्य चिकित्सा में विकिरण में किन किरणों का उपयोग किया जाता है। जो सौंदर्यकरण में जो जिन रेज का यूज किया जाता है वो कौन सा रेज होता है। ऑप्शन से आपके इंफ्रारेड रेज होती हैं यानी इंफ्रारेड किरणें होती हैं, अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, ब्लू रेज होती हैं या फिर रेड रेज होती हैं। तो सौंदर्य चिकित्सा में विकिरण में किन किरणों का यूज किया जाता है, इंफ्रारेड रेज का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। मेडिकल थेरेपी के लिए इंफ्रारेड यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, how will hand sterilize before and after treatment, यानी उपचार से पहले और बाद में हाथ कैसे स्टरलाइज किया जाता है यानी कीटाणु रहित किया जाता है। ऑप्शन है आपके विल वॉश विथ वाटर यानी पानी से धो देने से, will use germicidal hand wash यानी कीटाणुनाशक से हाथ धुलने से, विल यूज ऑयल तेल का उपयोग करने से, विल यूज क्रीम क्रीम का उपयोग करने से। तो उपचार यानी किसी भी ट्रीटमेंट के बाद कुछ भी आप, आ, मान लीजिए आप अपने सैलून में कुछ भी वर्क कर रहे हैं, कोई भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं, फेशियल कर रहे हैं, उसके बाद आप अपने हाथ को किससे सैनिटाइज कर लेंगे, स्टेरलाइज कर लेंगे या फिर कीटाणु रहित कर लेंगे, तो किससे करेंगे, will use germicidal hand wash से, हैंड वॉश से यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is clean to using Lysol. Lysol के प्रयोग से क्या साफ किया जाता है, सबको पता होगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं अपने आंसर। ऑप्शन है आपके फ्लोर को, विंडो को, डोर को, वॉल को। तो लाइजॉल से किस चीज़ को साफ़ किया जाता है? फर्श को साफ़ किया जाता है, पोछा लगाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। What would you use to clean a sharp edged device, यानी किसी तेज़ धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? ऑप्शन से आपके फॉर्मलिन का यूज करेंगे, अल्कोहल का यूज करेंगे, लाइजॉल का यूज करेंगे या फिर बॉर्निक का यूज करेंगे। तो के तेज़ धार वाले उपकरण को साफ़ करने के लिए किसका यूज किया जाता है? अल्कोहल का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is use to clean the minor cuts on skin, यानी त्वचा पर छोटे मोटे कट को साफ करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है आपके फॉर्मलिन का, अल्कोहल का, लाइजोल का फिर या फिर एंटीबायोटिक क्रीम का। तो जैसे आप कुछ भी ट्रीटमेंट कर रहे हैं, आपके चेहरे पर छोटा मोटा कट लग गया थ्रेडिंग करते समय, या फिर आपके इस तरह से आपने थ्रेडिंग की कि स्किन वहाँ की निकल गई जिससे ब्लड निकलने लगा, तो उस उस समय पे उस समय पे आप किसका यूज करेंगे? तो यहाँ पर एंटीबायोटिक क्रीम का यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> बेरिक एसिड का कितना प्रतिशत घोल आंखों पर लगाने से आंखें साफ हो, होती हैं, यानी how much percentage of boric acid solution is applied clean the eyes. Option है आपके one fourth percent, one two one half percent या फिर वन फिफ्थ परसेंट या फिर वन सिक्स्थ परसेंट। तो कितना यूज किया जाता है बोरिक एसिड का? <clears throat> वन फोर्थ परसेंट का यूज किया जाता है। ठीक है, ज़्यादा यूज करने से क्या होते हैं, वो आंखों पर साइड इफ़ेक्ट अपना छोड़ देंगे, आंखें उससे आंखों को नुकसान हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेज़ धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए कितने प्रतिशत अल्कोहल का इस्तेमाल किया जाता है? तो कितने प्रतिशत अल्कोहल का यूज किया जाता है तेज़ धार वाले जो उपकरण होते हैं उसको साफ करने के? ऑप्शंस हैं आपके fifty percent, sixty percent, seventy percent या फिर एट्टी परसेंट। तो कितने परसेंट का यूज किया जाता है? सेवेंटी परसेंट अल्कोहल का यूज किया जाता है तेज़ धार वाले उपकरण को साफ करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? कीटाणु रहित करने के लिए औजारों को कितने मिनट तक पानी में उबाला जाता है, यानी how how many minutes are tools boiled in water to sterilise. आपने देखा होगा जो जैसे आप कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं, ब्रशिंग किया तो आप जो है ब्रश से क्रीम्स को हटाने के लिए, साफ़ करने के लिए बॉयल वाटर में आप पानी जो है अपने टूल्स को डाल देते हैं। तो कितने मिनट तक के लिए वो गर्म पानी में रहने देंगे? ऑप्शन है आपके ten minute, twelve minute, thirteen minutes या फिर ट्वेंटी मिनट्स। तो कितने मिनट तक रहने देंगे? ट्वेंटी मिनट्स तक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? सुरक्षा के स्तर से स्वच्छता प्रक्रिया से सूक्ष्म जीवों की संख्या कितने प्रतिशत कम हो जाती है?
यानी what percentage of the number of micro organism is reduce by sanitization process in the level of protection sanitization. Option है 99.94%, 99.96%, 99.98% या फिर 99.99%। तो किससे कितने परसेंट जो है कीटाणु रहित हो जाते हैं? 99.99%। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैक्टीरिया कैन बी सीन, यानी बैक्टीरिया देखे जा सकते हैं, कहाँ दे, कैसे देखे जा सकते हैं? थ्रू द आईज, आंखों के माध्यम से देखे जा सकते हैं, बाय टेलीस्कोप, टेलीस्कोप के द्वारा देखे जा सकते हैं, माइक्रोस्कोप के द्वारा देखे जा सकते हैं या फिर मैग्नीफाइंग ग्लास के द्वारा देखे जा सकते हैं। तो बैक्टीरिया कैसे देखे जा सकते हैं? बैक्टीरिया आपके माइक्रोस्कोप से देखे जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। ये काफ़ी छोटे होते हैं जो आपकी ऐसे नंगी आंखों से नहीं दिखते हैं, मतलब आप नॉर्मल ऐसे देखेंगे तो नहीं दिखेंगे। इनको देखने के लिए क्या, बैक्टीरिया को देखने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? सूक्ष्मदर्शी का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Identify the term that is use to ensure surgical instrument are free from micro organism, यानी उस शब्द की पहचान करें जिसका उपयोग यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है कि सर्जिकल उपकरण सूक्ष्म जीवों से मुक्त है। ऑप्शन है आपके कीटाणु रहित, डिसइनफेक्टेड, क्लीन, साफ किया गया है, डीब्राइडेड, छत विछत किया गया है, स्टरलाइजेशन यानी संदूषित संदूषित किया गया है। तो किसका इस्तेमाल किया जाता है? स्टरलाइजेशन का यूज किया जाता है यह सुनिश्चित करने के लिए कि जो सर्जिकल उपकरण है वो सूक्ष्म जीवों से मुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is alternative name of sanitizer, यानी सैनिटाइजर का वैकल्पिक नाम क्या है? ऑप्शन है आपके स्टरलाइजेशन या फिर डिसइनफेक्टेंट या फिर सैनिटाइजेशन या फिर बैकिंग। तो इसका दूसरा नाम क्या है सैनिटाइजेशन का? डिसइनफेक्टेड। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा, कीटाणुनाशक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The three permanent sorry the three parameters of steam sterilization are, यानी भाप स्टरलाइजेशन के लिए तीन पैरामीटर कौन कौन से हैं? ऑप्शन है steam steam under pressure, time and temperature, यानी भाप और दबाव यानी दाब और समय या तापमान। नेक्स्ट ऑप्शन है time, temperature and concentration. Third option है टेम्परेचर, टाइम एंड ह्यूमिडिटी, यानी तापमान, समय और आर्द्रता। थर्ड ऑप्शन है बॉइलिंग वाटर टेम्परेचर, यानी उबलता हुआ पानी का तापमान। तो थ्री पैरामीटर्स क्या है स्टीम स्टरलाइजेशन के लिए? Steam under pressure, time and temperature. Steam under pressure, time and temperature, ये तीन पैरामीटर हैं। ठीक है, स्टीम स्टरलाइजेशन का। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is use to bind the hair of the customer, यानी ग्राहक के बालों को बांधने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन, अगर आप कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं पार्लर में, मान लीजिए फेशियल ही कर रहे हैं, तो आप बालों को किससे बांधते हैं? ऑप्शन है आपके स्कार्फ, क्लिप, रिबन या फिर हैंड हेड बैंड। तो किसका यूज करते हैं? हेड बैंड का यूज करते हैं बालों को बांधने के लिए, हेड बैंड या हेयर बैंड का। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा, जिससे बाल आपके चेहरे पर बार बार ना आए। Next question, which of the following is the permanent method of removing unwanted hair. निम्नलिखित में से कौन सा अनचाहे बालों को हटाने की अस्थायी तरीका है, अस्थायी विधि है? ऑप्शन है आपके वैक्सिंग मेथड, सेकेंड ऑप्शन है इलेक्ट्रोलिसिस मेथड, थर्ड ऑप्शन है ट्वीजिंग मेथड या फोर्थ ऑप्शन है थ्रेडिंग मेथड। तो किसके द्वारा अनचाहे बालों को अस्थायी रूप से हटाया जाता है, यानी परमानेंट हटाया जाता है? तो इलेक्ट्रोलिसिस मेथड जो है वो परमानेंट हेयर रिमूवल मेथड होता है। इसके, इसको कराने के बाद आपके बाल दोबारा नहीं आते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose of using powder at the time of waxing, यानी वैक्सिंग के समय पाउडर का उपयोग करने का क्या उद्देश्य होता है, किस लिए पाउडर का यूज किया जाता है वैक्सिंग से पहले? ऑप्शन है आपके cleaning the area to be treated, यानी उपचारित किए जाने वाले क्षेत्र की सफाई करने के लिए। सेकेंड ऑप्शन है अवॉइड ब्रशिंग ऑन स्किन, यानी त्वचा पर ब्रश करने से बचने के लिए। थर्ड ऑप्शन है क्लोजिंग द हेयर फॉलिकल, बाल कूप को बंद करने के लिए, या फिर रिमूव ऑयल स्किन सरफेस, यानी त्वचा की सतह से तेल को हटाने के लिए। तो वैक्सिंग से पहले पाउडर का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? स्किन से ऑयल को हटाने के लिए, यानी ऑयल स्किन, ऑयली स्किन को हटाने के लिए किसका यूज किया जाता है? पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। पाउडर लगाने के बाद आपकी स्किन जो होती है वो ड्राई हो जाती है, जिससे बाल आपके अच्छे से निकल जाते हैं। अगर ऑयली स्किन पे ही हम वैक्सिंग करेंगे तो बाल आपके स्किन से चिपके रहेंगे और वो प्रॉपर निकलेंगे नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? In which direction wax is applied, यानी मोम को किस दिशा में लगाया जाता है, वैक्स को किस दिशा में लगाया जाता है वैक्सिंग के दौरान। ऑप्शन है in the direction of hair growth, यानी बालों के बढ़ने की दिशा में, इन एनी डायरेक्शन, किसी भी दिशा में, in the opposite direction of the hair, यानी <clears throat> बालों की विपरीत दिशा में, या फिर क्लाइंट चॉइस, ग्राहक की पसंद से। नहीं, तो डायरेक्शन ऑफ वैक्स जो होता है, वैक्स को अप्लाइड करने की जो डायरेक्शन होती है वो क्या होती है? Opposite to the direction of hair. Option number C यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सेविंग के कितने दिन बाद बाल वापस आ जाते हैं, यानी जो शेव करते हैं आप रेजर से, उसके बाद आप कितने दिन बाद हेयर ग्रोथ हो जाती है। ऑप्शन है some days, सेकेंड ऑप्शन है two to three days, third option है three to four days, fourth option है फोर टू फाइव डेज़। तो कितने दिनों बाद सेविंग करने के जो है हेयर ग्रोथ आपकी आ जाती है, बाल बाहर दिखने लगते हैं? तो टू टू थ्री डेज़ के अंदर ही आपके बाल बाहर आ जाते हैं, बाल दिखने लगते हैं सेविंग के दौरान। वही वैक्सिंग करवाते हैं तो वो आपके बाल हेयर ग्रोथ जो है देर से होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा टू टू थ्री डेज़ में। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following was not included in the department of women in ancient times, यानी प्राचीन समय में स्त्रियों के सजने संवरने में निम्न में से क्या शामिल नहीं था? ऑप्शन है आपके बिंदी, फेशियल, काजल या फिर महावर। तो प्राचीन समय में जब स्त्रियाँ रा, रानियाँ होती थी या फिर जो भी आम नागरिक भी होते थे, वो सजने संवरने के लिए किसका इस्तेमाल नहीं करते थे, <clears throat> क्या शामिल नहीं था उनके सजने संवरने में? तो बिंदी तो ऑलरेडी थी, बिंदी वो कुमकुम से ही लगा लिया करती थी। आ, काजल, तो काजल भी वो अपना खुद से काजल प्रिपेयर करते थे और उससे वो काजल बनाकर काजल भी लगाते थे। महावर, महावर भी लगाते थे जो पैरों में लगाया जाता है, तो महावर भी लगाते थे। फेशियल आपके पहले के समय में नहीं था, प्राचीन में क्या था, फेशियल नहीं था। फेशियल तो अब होने लगा है, जो नए जो है फेशियल पहले के ज़माने में नहीं हुआ करता था, प्राचीन युग में फेशियल नहीं हुआ करता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following is the characteristics of people with good personality. अच्छे व्यक्तित्व वाले लोगों के निम्न में से क्या विशेषता होती है? ऑप्शन है टू बी हैप्पी, खुशहाल रहना, इन्फ्लुएंशियल पर्सनैलिटी, प्रभावशाली व्यक्तित्व, हेल्पिंग अदर्स, दूसरों की सहायता करना। तो अच्छे व्यक्तित्व वाले व्यक्तियों के क्या विशेषता होती है? ये तीनों ही विशेषता होती है जो अच्छे व्यक्तित्व वाले होते हैं, यानी वो खुश भी रहते हैं, वो अपने आसपास की लोगों को प्रभावित भी करते हैं और दूसरों की मदद भी करना, ये सभी क्या है, अच्छे व्यक्तित्व के गुण हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का हमारा आखिरी सवाल क्या है, आज की क्लास का हमारा आखिरी सवाल है, it is helpful in attracting the customer and enhancing his personality, यानी ग्राहक को आकर्षित बनाने एवं उसके व्यक्तित्व को उभारने में सहायक है। क्या सहायक है? ऑप्शन है आपके स्टाइल, सेकेंड ऑप्शन है beauty productions and beauty parlour, यानी सौंदर्य उत्पादन और ब्यूटी पार्लर, थर्ड ऑप्शन है सेटिंग्स, फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ दीज, यानी इनमें से कोई नहीं। तो ग्राहक को आकर्षित बनाने और उसके व्यक्तित्व को उभारने के लिए क्या ज़रूरी है? सौंदर्य, beauty productions and beauty parlours. सौंदर्य और ब्यूटी पार्लर जो है वो आपकी, आपको आकर्षित बनाते हैं और आपके व्यक्तित्व को उभारने में भी सहायक होते हैं। व्यक्तित्व में आप कहेंगे कि आ, जो है सौंदर्य उत्पादन से या फिर ब्यूटी पार्लर से व्यक्तित्व कैसे उभरेगा? तो व्यक्तित्व इस तरह से उभरेगा कि अगर आप अच्छे दिखेंगे, ठीक है, गुड लुकिंग दिखेंगे, आप अच्छे से रहेंगे तो क्या होगा, आप कॉन्फिडेंस फील करेंगे, है ना। कॉन्फिडेंस फील करेंगे तो वो आपके बाहर बाहरी व्यक्तित्व में, ठीक है, बाहरी पर्सनालिटी, एक्सटर्नल पर्सनालिटी वो आपको दूसरे को दिखेगी, यानी दूसरे लोग आपसे प्रभावित होंगे कि वो अच्छा दिख रहा है, ठीक है, ये बाह्य व्यक्तित्व होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सौंदर्य उत्पादन व ब्यूटी पार्लर। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, नई क्लास के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।